हमस्कार आप देख रहे हैं सिहोर डाइटर टिवो न्यूज कावाड़ा खरीदने वालों के साथ होई लूट का परदा फास आरोपी पुलिस की गरफ में सिहोर जिले के थाना आहमतपुर में कावाड़ा विपारी के साथ लूट के अग्याद आरोपियों को इन दोर से ग्रफतार करने में पुलिस ने सफलता प्राप्त की है हम आपको बता दें के 22 सितंबर को फरियादी सरीखा निवासी करोद भौपाल के साथ अग्याद आरोपियों ने एहमतपुर थाना छेतर के ग्राम मंजड़ा जोड भोजपुर रोड पर कावाड़ा बेचने के बहाने इनके पास रखे 25,000 रुपे एवं नोकिया का पेट मॉबाइल चाकू दिखा कर लूट लिया और बारदात को अन्याम दिया फर्यादे की रिपोर्ट पर अग्याद आरोपियों के बुरुद लूट का प्रकरन दर्चकर अग्याद आरोपियों की तलाश शुरू की गई थी जिससे एहमतपुर पुलिस को बड़ी सफलता प्राप्त हुई है कबाड़ा बेपारी के साथ लूट की बारदात करने वाले आरोपियों को ग्रफता करने में पुलिस ने सफलता प्राप्त किये थाना आहमतपुर पुलिस ने इसके पास से गटना में प्रिफ्ट की गई मोटर साइकल, चाकू, मॉबाइल, मैं मस्रूखा दोनों आरोपियो के पास से बरामत किया है, हम आपको बता दें कि आरोपियों द्वारा कबाड़े का काम करने वाले फरियादी को कबाड़ा बेचने की बात बोलकर एक आरोपी फरियादी के साथ आटों में बेटकर मंजड़ा जोड़ पर गए थे, पीछे से दूसरे विक्ती मोटर साइकल स आगया और दोनों आरोपियों ने सुनसान जगाँ पर फरियादी को चाकू दिखा कर जेब में रखे 25,000 रुपे नक दी और मोबाइल को लूट लिया, दिन दहाले लूट की घटना को अंजाम देने वाले शातिर लूटेरों को पुलिस ने गिरफतार करने में सफलता प्र आरोपियों को साइवर लोकेशन के आधार पे इंदोर मुसा खेडी से अविरच्छा में लिया था, बाद पूस्ताच के बेकना में लूटा गया, मोबाइल मोटर साइकल तथा चीने गए पैसे जो है उनके कपजे से बरामत करके आज गिरफतार सार आरोपियों दारा जो पूस्ताच की गई थी तो उसमें क्या अन्ने सातियों का आरोपियों ने कुबूला है कि उनका नेटवर्ग यहां पे लोकल में किसी से था या नहीं? नहीं ऐसा नहीं है चूँ कि एक आरोपी यहां का पुरावर सरदी थाने का इस्थानी निवासी है लेकिन बिगद दस वर्ष से इंदोर विराट नगर में किराई के मकान में रह रहा है किन्तो उसका अक्सर इस खित्र में आना जाना है लेकिन कोई रजिस्कर्ड अपराद वगेरा रजिस्कर्ड नहीं है अभी तक के रेकान है खबरों में अभी इतना ही आप देखते रहिए सिहोर लाइब 24 न्यूज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और जाते से जादा शेयर करें